नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप। उमीद है हमारे चैनल पर अवेलेबल वीडियो से आपको अपने लीगल मेटर में हेल्प मिल रही होगी। दोस्तों वर्स 2018 में नेगोशियेबल इंस्टू एक्ट में काफी इंपोर्टेंट अमेंडमेंट किये गए थे। जिनका उद्देश है चैक बाउंस के केसेज को जल्दी खत्म करना और पार्टीज को कम्प्रोमाइज के लिए मोटिवेट करना था। उसी टाइम एक सेक्शन 143A भी जोड़ी गई जिसमें प्रोविजन किया गया कि कोर्ट चैक अमाउंट का 20% राशी पहले भी दिलवा सके लेकिन काफी लोगों को पता नहीं है कि केस करने के बाद ये 20% अमाउंट कैसे मिलेगी। इसलिए आज के वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि जब हम चैक बाउंस का कोई केस फाइल करते हैं तो उसमें शुरुवाती स्टेज पर ही कैसे 20% अमाउंट क्लेम कर सकत हैं लेकिन इसके पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट जरूर रहेगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल विधान का ग्यान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियोज के आपको मिलते रहें दोस्तों नेगोशियेबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में सन 2018 के अमेंडमेंट से जो सेक्शन 143A जोड़ी गई उसमें प्रोविजन किया गया था कि चैक बाउंस के केस में चैक देने वाले व्यक्ति पर कोर्ट चार्ज लगाता है और वो खुद को निर गया था और साथ ही ये प्रोविजन भी है कि इंटेरिम कंपंसेशन की अमाउंट अधिक्तम चैक अमाउंट की 20% तक हो सकेगी दर असल जब भी चैक बाउंस के केस में चैक देने वाली पार्टी उपस्थित होती है तो कोर्ट उस पर चार्ज लगाती है यानि कोर्ट उसक करने वाले ने जो आरोप लगाया है आप उसको स्विकार करते हो या ऐस्विकार अगर चैक देने वाली पार्टी अपने अपरात को स्विकार कर ले तो कोर्ट उसी स्टेज पर केस को डिसाइड कर सकती है लेकिन अगर वो ये कहे कि मन निर्दोस हूं तो फिर कोर्ट में के की ट्राइल चलती है जिसके दोरान कोर्ट सारे एविडेंस और गवाहों के बयान वगरे लेकर उनके आधार पर केस को डिसाइड करती है इसमें टाइम भी लगता है और कोर्ट को अपनी प्रोसीजर भी कंप्लीट करनी होती है इसलिए जहां पर केस में चेक इस्यू करने वा को इंटरिम कंपंसेशन के रूप में पहले दे जो कि चेक अमाउंट का 20% तक हो सकती है यही नहीं कोर्ट चेक इस्यू करने वाली पार्टी को यह अमाउंट पे करने के लिए 60 दिन तक का टाइम देती है और साथ ही यह कंडिशन होती है कि अगर वो इस 20% अमाउंट का पै केंसिल हो जाएगी हाँ अगर किसी मैटर में कोर्ट को यह लगे कि 60 दिन में पैमेंट नहीं कर पाने के लिए कोई उचित कारण था तो कोर्ट चेक इस्यू करने वाले को 30 दिन तक का टाइम और दे सकती है और अब हम बात करते हैं कि कंप्लेंट करने वाले को यह 20% अमाउ वो उपस्थित होता है और कोर्ट उस पर चार्ज लगाती है तो उसी स्टेज पर आप एक एप्लिकेशन सेक्शन 143A के अंतरगत पेश कर दीजिए जिसमें यह स्पेसिफिकली लिखना होगा कि चैक डिसोनर के बाद एक्यूजड को नोटिस मिल गया था और नोटिस के बा यह एप्लिकेशन जरूर फाइल कर देने चाहिए ताकि कोर्ट उस पर ओर्डर कर सके अब सवाल यह आता है कि कोर्ट चैक जारी करने वाले व्यक्ति को 20% का पैमेंट पहले करने के लिए ओर्डर तो कर दे लेकिन अगर उस केस में चैक जारी करने वाला व्यक्ति बरी हो ज जाता है तो जो भी amount शुरू में interim compensation के रूप में court ने दिलवाई थी वो amount plus bank rate से ब्याज की amount accused वापिस प्राप्त करने का अधिकारी हो जाता है और वो amount complaint करने वाली party से वसुल की जा सकती है इस section पर बात कर ही रहे हैं तो एक चीज और भी समझ लेने चाहिए कि ऐसा ही provision appeal की stage के लिए भी किया गया है मान लिजिए case में decision check issue करने वाले के खिलाफ होता है और वो party session court में appeal करती है तो फिर appeal पेश करने पर भी lower court ने decision में जो amount pay करने के लिए order किया है उसका 20% appeal के सुनवाई करने के पहले pay करने के लिए appeal court कह सकता है lower court ने जो interim compensation का order किया और जो order session court करती है इन दोनों में अंतर ये है कि lower court तो check amount का 20% तक दिलवा सकती है लेकिन appeal में total amount का 20% तक interim compensation के रूप में दिलवाया जा सकता है जैसे कि मान लिजिए अगर किसी case में court check जारी करने वाले के against decision करती है तो check amount तो दिलवाई ही जाती है साथ ही check amount के दो गुने तक penalty भी दिलवाई जा सकती है अगर एक लाग का check है तो trial court इस एक लाग के अलावा दो लाग रुपए तक की penalty भी लगा सकती है तो appeal की stage पर इस एक लाग प्लस दो लाग यानि total 3 लाग का 20% तक दिलवाया जा सकता है जबकि trial court केवल एक लाग का 20% तक ही दिलवा सकती है तो दोस्तों उमीद है आप check bounce के matter में interim compensation के provision को ठीक से समझ गए होंगे इसके अलावा भी आपके कोई सवाल है या फिर आप अपने किसी legal matter पर मुझसे राए लेने के लिए बात करना चाहते हैं तो आप screen पर दिखाये गए हमारे number पर WhatsApp करके call book भी करवा सकते हैं ऐसी ही जानकारिया regular प्राप्ट करने के लिए आप हमें Instagram पर भी follow कर सकते हैं बने रहिए हमारे साथ मिलते हैं अगले वीडियो में